तौकीर हसन खान सुंबुल तौकीर के अबाजान खूब सुर्खियां बटोर रही हैं इन्होंने जो काम किया है वो बिग बॉस के इत्यास में शायद ही कभी हुआ हो हालक इसमें बिग बॉस भी कम नहीं उनकी भी बराबर की गलती है बिग बॉस ने इस सीजन में जम कर चीछा लेदर मचाई है सुंबुल का तो कबाड़ा किया ही है साथ ही साथ शो को भी मौत के घात उतार दिया अब ऐसा लग रहा है अब मेकर्स ने घर के अंदर सुंबुल को टार्गेट करने में पीएच्टी कर ली है कल का एपिसोड यानि की 24 नवंबर को रात को जब एपिसोड टेली कास्ट हुआ तो वो आपने देखा होगा इसमें बिग बॉस ने जो घतिया हरकत की उसको देखकर खून खौल गया अब क्या किया और ऐसा क्या महसूस हुआ आईए आपको बताते हैं थोड़ा फ्लैश बैक में चलते हैं कुछ दिन पहले बिग बॉस में सुम्बल तौकीर खान को कनफेशन रूम में बुलाया था वहां उनके पापा की तब्यत खराब थी ये उनको बताया गया था वो उनसे बात करना चाहते हैं सुम्बल तौकीर खान ने हसन साहब से बाचीत की और इस दोरान एक्ट्रिस के पापा ने काफी कुछ कहा टीना और शालीन के बारे में भी अपमांचनक बाते भी कही खैर उस समय हम सभी को ये लग रहा था कि बिग बॉस भी सुम्बल को लेकर कंसर्न हैं हाला कि बात में वो सुम्बल को डा लेकिन बाद में डामेज कंट्रोल करने के लिए उन्होंने बाद में सुम्बल को फटकार भी लगा दी अब इससे क्या बात साफ है हाला कि इसमें भी कोई दोराय नहीं कि सुम्बल के पापा की बातों में बिग बॉस फस गए क्योंकि उन्होंने तो अच्छे के लिए बा कि एकदम गलत था वो पहले ही वीकेंड का वार में आकर सुंबुल को टीना और शालीन से दूर रहने को कहकर चले गए पर क्या हुआ कुछ बदला नहीं फिर सल्मान खान कितनी बार सुंबुल को आकर बोल चुके थे डाट फटकार भी लगाई लेकिन कुछ हुआ नहीं होग बॉस ने उनको बतोर वाइल कार्ड कंटेस्टन बुलाया है सहमान खान और सुंबुल तौकीर खान इमवी सीरिल में साथ में काम कर चुकी हैं अच्छे दोस्त हैं अब बिग बॉस का ये पैतरा देखिए अभी तक वो सुंबुल को दाट रहे थे लेकिन अब एक बार फि ले रही है शो में कुछ कर भी नहीं रही बावजूद उसको निकालने के वो उसके ही स्तगे संबंदियों को लाए जा रही है खबर तो ये भी है कि फेहमान खान आकर सुंबुल को वीकेंड के वार पर होने वाली चीज़े भी बताएंगे खेर अब इसमें कितना सच है और कितना जूट बिग बॉस ही जाने बिग बॉस ने सुंबुल और उनके पापा की हरकत पर नराजगी जाहिर की थी लेकिन अब एक बार फिर उन्होंने पेरंस टीचर मिटिंग की है इसमें उन्होंने सुंबुल के पापा को तो बुलाया ही और साथी साथ तीना और शालीन क भी दो-दो हाथ करने के लिए बुला लिया बिग बॉस में एक तास्क नहीं हो रही है लेकिन फैमिली ड्रामा पकु भी देखने को मिल रहा है कंटेस्टेंट अपना गेम तो कम खेल रही है उनके मम्मी पापा को बिग बॉस भडा रही है बिग बॉस सच में महान है खाना खजाना के बाद अब बिग बॉस बना डेली सोप मुबारक हो